सरकारी अधिकारियों में देशभक्ति का भाव बढ़ाने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने अनोखा फैसला लिया है। सरकार ने आदेश जारी करके कहा है कि अब से सभी अधिकारी कोई भी फोन आने या करने पर हेलो कहने के बजाय वंदे मातरम कहेंगे। यह आदेश अधिकारियों के सभी मोबाइल फोनों और लैंडलाइनों पर लागू होगा। इसके साथ ही डेली रूटीन और सरकारी कार्यक्रमों में भी अधिकारी एक दूसरे को वंदे मातरम कहकर ही संबोधित करेंगे। राज्य की एकनाथ शिंदे सरकार में मंत्री दीपक केस केसरकर ने कहा, वंदे मातरम एक ऐसा मंत्र था जिनसे अंग्रेजों से देश को स्वतंत्र कराने में बड़ी भूमिका अदा की है। पूरे भारतवर्ष में सभी सरकारें और आम लोग इस बात को स्वीकार करते हैं। मुझे लगता है कि एक दूसरे को वंदे मातरम कहने में कोई बुरी चीज़ नहीं है। अगर कुछ लोगों के दिमाग में वंदे मातरम को लेकर गलतफहमी है तो हम उन्हें समझा बुझाकर इस बारे में तैयार कर लेंगे। वहीं समाजवादी पार्टी ने वंदे मातरम पर सरकारी आदेश के खिलाफ झंडा बुलंद कर दिया है। महाराष्ट्र असेंबली में एसपी विधायक अबू आसिम आजमी ने वंदे मातरम पर सरकार के फैसले का विरोध करते हुए इसे हिंदू मुस्लिमों के बीच दरार पैदा करने वाले बताया है। आजमी ने कहा कि एक सच्चा मुसलमान कभी भी वंदे मातरम नहीं बोलेगा। यह इस्लाम में कुफ्र है। हम इसके बजाय सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान बोल सकते हैं। धन्यवाद।